highest paid drama क्योंकि मैं ये तन्य पूछ हूँगा कितने पैसे लेते हैं क्योंकि वो तारे बात है personal battle हो जाए अब क्योंकि recently pay scale जो आपका बढ़ता है वो time के साथ से बढ़ता है तो recently जितने भी place कर रहा हूँ I think वो although हमारे रुपे की value down है तो अगर हम calculate करें तो काम भी बनते होंगे लेकिन कहने को figure ज़्यादा है सबसे इस वक जो मैं charge कर रहा हूँ as in वो पहले से बहुत ज़्यादा है gradually time के साथ बट अगर उसको हम compare कर लेंगे चार साल पहले तो मुझे लगता है वो पैसे ज़्यादा बिल्कुल और आप ने तो जाहरा hair and there के साथ पांड्स में convert करना है नहीं नहीं मैं पांड्स में convert नहीं करता यहीं पर यूज करते हम लोग पैसे उदर तो नहीं रेके जाते ठीक है लेकिन अभी amount के हिसाब से कर देखा है तो I think सबसाद अभी charge कर रहा हूँ अच्छी amount है अगर आप बताना चाहिए तो बता दें खुदी roughly आप के लगते हैं ड्रामा कितने पैसे मिलते हैं मुझे तो फिर भी कुछ idea है लेकिन public तो यह समझती है कि बस एक drama कर लें तो सारे जिंदगी उसके बाद इतना पैसा बन जा था उसमें नहीं public ad आप उनको इतना बेवकूफ समझे है यकीन निसे मुराद कुछ लोग होते हैं सारे लोग तो नहीं होते हैं लेकिन वाकिन अच्छा अब ज़रा नहीं इस गुड़ अमाउंट देखें आक्टर की जो पेस जो fee structure है ना वो depend करती है उसके caliber पे और by caliber I mean कि आप किस category में fall करें आप A plus actor है आपके नाम पे क्या film और ड्रामा बिखता है लोग viewership आपको देखना चाते हैं लोग प्यार करते हैं तो उसी हिसाब से production houses पैसे देते हैं वो भी उसी पे invest करते हैं जो episodes कितनी है episodes कितनी है वो matter करता है कि कितना लंबा play है और फिर आप नीचे से यह एक actor उपर जाता है तो सब लोग तो एक category में fall नी करते हैं लेकिन जो एक certain level पे हैं actors they very mashallah खुश है, affluent है, पैसा वैसा करोड़ों में होता है एक ड्रामे का नहीं, करोड़ा में नी होता बन सकता है, depending कि कितनी लंबी सीरीज है, बन सकता है depending on the series आपका कोई बना? यहासा ड्राम लंबी सीरीज वाला क्यों पूश रहे हैं चले बस आप पता चल गया ला कितने बन जाए बाल आपके असली है कि माशालला, खेच के बेख लो इसका क्या राज है? लोगों को बड़ा होता है जी, कि इस एज में माशालला इधर मेरे देखें, अभी मैं 30's में हूँ और मेरे यहाल होगे यार प्रीज ये लोग देख रहे हैं माशालला बोले जब कि इस सवाल के देखें, अभी मेरे तो पहले माशालला बोला है आपकी तो एज मुसे जादा होगी, तो तर नहीं है तो कोई क्या special treatment light moment of the show जी, जी, बिल्कुल, बिल्कुल, होना चाहिए अच्छा लगता है तो बालों के राज मैं क्या बोलो, मैं रोस तेल लगवाता हूँ, मैं ये कुछ नहीं करता भाई मैंने पहले भी बोला, naturally जो है मेरे वाले साब कि माशालला, he's 80+, he still has इतने ही बाल होगे, उनके सरपेश थोड़े काम होगे माशालला और, naturally, Allah का करा मैं, ये चीज़ें सब Allah की देन होती है बिलकुल, माशालला तो, आपने ख्याल लिए रखा, Hafiz अब अपने बालों का यह भी क्या सकते हैं नहीं, ऐसा नहीं, I think it's genes अगर parents के बाल कम होते हैं, तो naturally और लड़कों के तो usually 40s, 30s में जाके बाल जो हैं, वो गर जाते हैं, ऐसा ही होते हैं जो बिलकुल, ऐसा ही होते हैं तो जब मैं वहाँ तक पहुंचूंगा फिर आपको बताऊंगा आप उससे आगे निकिल जा के माशालला वो हसर है, पीशे कैमेरे में आपको ऐसी हंसा मुस्वाता रखे आपकी गर्दन पर टैटू है और लोगों को बला नजस्स है जी, यह क्यों बनवाय हुआ है आपने क्या कोई शौक था या किसी बजर्ग ने कहा था कि यह बनवालो कोई ऐसी चीज, कोई तावीज लेखवालो यही समझ ले आप अच्छा अबस यही समझ ले किसी के कहने पे बिलकुल यह अपनी मर्जी से यह अच्छी रिमूवबल भी होता है अबी तो कुछ है बट यू किन आल्सो रिमूव इट तो मैं एक केरेक्ट र करग्र तो उसमें मुझे एक टाटू रोज बनवाता था तो वो बड़ा प्राब्लम करे था तो मैंने एक टैटू बनवा लिया यहां पर अपने मकसद का एक टैटू बनवाया और फिर वो रिमूवबल भी है, इट गेट्स रिमूवड अलसो एसन भी, डिफरेंट आपने काम होता है और तीन कैमरा टाइम और पूरा सीन एक ही वक्त में हम रिकॉर्ड करते थे पीटीवी पे वो भी काम है कर चुका हूँ और यह जो प्राइवेट चैनल में एक सोलो शॉट और मास्टर शॉट पूरी टेकनीक डिफरेंट है फिल्म की टेकनीक यूज होती है और दोनों में ही बहुत अच्छा है बेसिकली ड्रामा बनता है स्टोरी से अगर आपकी स्टोरी अच्छी है अगर आपका किरदार अच्छा है कहानी अच्छी है और अगर एक आर्टिस उसको एंजॉई कर रहा है और लिखा अच्छा हुआ है तो वो कहीं भी हो सकता है बट मुझे तो दोनों जग़ा पर काम करके बहुत मज़ा आया बेकिस दोनों से ही मैंने सीखा मैंने पी-टी-वी से आगास किया अपनी करेयर का तो उन से सीखा मैंने बहुत है तो that's also a good style and the private style is also warm trained हो चुक है उसके लिए भी इतना काम किया तो that's also very nice जब आपको script आता है तो मावे जारा आपको पता होता है कि आपके opponent कौन है actress कभी कोई ऐसी भी है जिसको देख कि अब ने काओ नहीं इसके साथ तो मैंने लिकाम कर अच्छा बहुत इस तरह को कि visible मैं नहीं समझता ऐसा है बस एक मुझे problem भी होता है कि मैं जरूर यह कहता हूँ कि जो interested नहीं है अपने काम में या जो late आने वाले हैं बहुत set पे हम लोग भी कभी देर सवेर हो जाती है एक दो घंटे की बड़ टाइम्स कभी किसी ने ऐसा किया हो के यार वो चार बज़े आएंगे कोई set पे यार दो बज़े आएंगे कोई भी actor होता है दूसरा तो आप जो time पे जाने वाला होता ना उसको बहुत problem होती है because मैंने अगर किसी को 50 दिन दी हैं तो वो drama 70 दिन में खत्म होगा और मेरा मैंने तो contract 50 दिन का किया और I have to move on dates आगे किसी और को दी होती है so वो problematic हो जाता है so I just I like working with professional people only मुझे जहां पर थोड़ा सा भी ये feel हो कि वो अपने किरदार में interested नहीं है वो मुझे scene में interested नहीं है कोई भी actor हो चाह वो बाप बने हो, माँ बने हो यहां मेरी heroine हो यहां कोई दूसरे किरदार होते हैं ड्राम में so I just I just can't work with उन लोग साथ काहम करना मुझे लोगा ऐसा को refuse किया कभी आपने शायद एका दफ़ा किसी को बोला ज़रूर होगा कि please आप देख ली जगा कि जो भी आप actor sign कर रहे है तो उसमें वो लोग आप sign कीजिए जो professional लोग है if they are not interested in this work they should do something else because वो उससे यह होता है कि मैं अगर 4 बज़े जा रहा हूँ बाकी लोग मेरा wait कर रहे है सुबा से तो मैं उनका भी काम खराब कर रहा हूँ तो किसी एक इनसान को सबका काम खराब नहीं करना चाहिए ने इस चीज़ के तो मैं भी second करूँगा क्योंकि आपने यहां पे आना से basement पहले मुझे call की कि मैं पुछा कि जी हाँ जी मैं आ रहा हूँ कि आप ready है बिल्कुल यह बड़ी अच्छी चीज़ है कि इसकाम में इतना हरसा गुजर गया है और अब यह होता है कि बस काम करें यार और आगे चलें तो वो एक nature बन गी वी है कि काम बस हो जाए तो इसलिए वो जो fall to time waste नहीं होता जिन्दगी का एसन में बहुत शुक्री है आपके time का बड़ा मज़ा है बड़ी बेहतरीन और खास और पर एंड पर जो हमने ज़रा हंसी मज़ा किये भी बड़ा बेहतरीन हो गया है थोड़ा सा सीरिस हो गया है सीरिस थोड़ा सारी जादा अच्छा कर लिए लास्ट पर आप पब्ली के कोई message देना चाहे है खास और पर हमारी जग ज़रेशन जो रातो रात कामयाब होना चाहती है उनके लिए लास्ट में क्यों लोग चाहते हैं हम एक्टिंग में आई या कहीं भी तो एक रात में हमारा ड्रामा फिल्म वाइरल होने चाहिए या हम कोई भी काम कर रहे है हो भी सकती है अच्छा करें हो सकती है लेकिन मैं सिर्फ एक बात पर यकीन रखता हूँ और मुझे लगता कि सब को इस बात पर जरूर गोर करना चाहिए कि अपनी डिग्निटी पर कॉंप्रमाइज ना करें कभी जिन्दगी में यानि इज़त से बड़ी और कोई चीज नहीं है दुनिया में पैसा और बाकी तमाम चीजें इज़त के बाद रखें तो अब आपकी रिस्पेक्ट अगर कहीं चली जाती है कि हमारे लोग ये भूल जाते हैं कि कुछ भी किसी की चीज़ के पीछे भागने में या कुछ कमाने में कुछ भी कर लो यार लेकिन प्लीज अपनी यू कैन गेट फेमस और वाइरल बट डाट्स वरी टेंपरेरी और वो दिलों में जगा बनाना आपकी पैचान बन जगेगी लेकिन दिलों में जगा नहीं बनेगी तो अपनी डिगनिटी को कॉम्प्रमाइज ना करें कोई भी बाशूर इंसान, कोई भी बाशूर कौम दुनिया भार में आप जहां भी देखते हैं